सरफेस टेंशन पढ़ेंगे। सरफेस टेंशन के बारे में कुछ पता है आप लोगों को क्या होता है? कुछ भी आइडिया है? Any idea? अभी रिसेंटली एक वीडियो वायरल हो रखा है सरफेस टेंशन को लेकर, वो देखा है? बोलो,
No sir.
नहीं देखा है? ओके, कोई बात नहीं। हमारे चैप्टर का नाम है सरफेस टेंशन। सरफेस टेंशन क्या होता है? तो देखो भैया, कोई भी लिक्विड क्या करता है ना, वो अपने सरफेस एरिया को मिनिमम रखने की कोशिश करता है। Every liquid surface behaves like a stretched elastic membrane. जैसा कि आप पिछले फोटो में देख रहे थे, सोप बबल क्या है? लिक्विड का सरफेस ही है ना, हाँ या ना?
Yes sir.
एक सरफेस है कि दो सरफेस है सोप बबल?
एक सरफेस है।
दो है बेटा, एक बाहर एक अंदर, एक बाहर से आएगा एक अंदर भी तो है, दो सरफेसेस है ना।
Yes sir.
लेकिन आपको पता ही है कि ये जो सोप बबल है ये कुछ हद तक गुब्बारे जैसा बिहेव कर रहा है कि नहीं कर रहा? अंदर पानी हवा ट्रैप करके बैठा है, हाँ या ना?
Yes sir.
इसमें हवा भरते हो ये फूलता है, राइट? जब उड़ाते हो तो क्या करता है, फूंक मार के हवा ही तो भरते हो उसके अंदर।
Yes sir.
तो बेसिकली जो सरफेस टेंशन है वो क्या है, वो आपके लिक्विड के सरफेस को इलास्टिक मेम्ब्रेन की तरह, मतलब उस लिक्विड सरफेस का जो इलास्टिक मेम्ब्रेन के जैसा बिहेवियर है ना, उसी को हम लोग सरफेस टेंशन कहते हैं। बेसिकली क्या होता है, जैसे अगर आप एक गुब्बारे को स्ट्रेच करोगे तो अपना सरफेस एरिया डिक्रीज करने की कोशिश करता है, वो करता है कि नहीं करता?
Yes sir.
उसी तरीके से हर एक लिक्विड अपना सरफेस एरिया डिक्रीज करने की कोशिश करता है। इसी प्रॉपर्टी को सरफेस टेंशन कहते हैं। क्या है? Every liquid surface behaves like a stretched elastic membrane and tends to reduce its surface area to minimum possible. This property of liquid surface is called surface tension. ठीक है बेटा, कोई दिक्कत?
कॉपी कर लो इसको फटाक से, डेफिनेशन। देखो यार, डेफिनेशन एग्जैक्टली यही लैंग्वेज लिखो जरूरी नहीं है, क्योंकि अगर आप सरफेस टेंशन की डेफिनेशन गूगल पे सर्च करोगे ना तो हर एक वेबसाइट में कुछ ना कुछ लैंग्वेज ऊपर नीचे कर रखी है, बट आपको पता होना चाहिए कि होता क्या सरफेस टेंशन। क्या होता है सरफेस, हर एक लिक्विड सरफेस अपना एरिया डिक्रीज करने की कोशिश करता है, इसी प्रॉपर्टी को हम लोग सरफेस टेंशन कहते हैं। डिक्रीज करने के लिए वो एक इलास्टिक मेम्ब्रेन की तरह बिहेव करता है, एरिया डिक्रीज करने के लिए। कॉपी हो गया?
Yes sir.
Okay. पर क्यों लगता है सरफेस टेंशन? आखिर लिक्विड को ऐसी क्या पड़ी है अपना एरिया डिक्रीज करने की? तो इसके पीछे एक सिंपल सा कहानी है, देख लीजिए, मतलब सिंपल सा रीजन है, देख लीजिए। ये मैंने एक कंटेनर में रखा हुआ लिक्विड लिया है, ठीक है। मैंने क्या किया, इसके अंदर ये जो मॉलिक्यूल है ना, दिख रहा है आप लोगों को मॉलिक्यूल, ये इस मॉलिक्यूल को कंसिडर किया। ये मॉलिक्यूल क्या अपने आसपास के मॉलिक्यूल से कोई अट्रैक्शन फील कर रहा होगा कि नहीं कर रहा होगा?
कर रहा होगा।
अगर पानी का मॉलिक्यूल है तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग तक कर डालता है, नहीं तो पोलर मॉलिक्यूल ऐसे ही पोलर फोर्सेस एक्सपीरियंस करते हैं। पोलर मॉलिक्यूल्स नहीं भी हो तो वांडरवाल फोर्सेस तो लगते ही है ना, हाँ है ना।
Yes sir.
तो क्या होगा, इसके आसपास के कुछ एरिया में, आसपास के कुछ रीजन में जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो उसको अट्रैक्ट करेंगे। Let's consider that region. इसके आसपास ये स्फेरिकल रीजन है, इस स्फेरिकल रीजन के दूसरे मॉलिक्यूल्स इस मॉलिक्यूल को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे होंगे, हाँ है ना, वांडरवाल फोर्सेस के थ्रू या पोलर फोर्सेस के थ्रू, जो भी फोर्स लगेगा। तो ये मॉलिक्यूल चारों तरफ से फोर्स एक्सपीरियंस करेगा। ऊपर वाला मॉलिक्यूल ऊपर खींचेगा, नीचे वाला मॉलिक्यूल नीचे खींचेगा, दाएं वाला मॉलिक्यूल दाएं तरफ बुलाएगा, बाएं मॉलिक्यूल बाएं तरफ बुलाएगा, और इस पर चारों तरफ कुछ फोर्स लगेगा। स्फेरिकल रीजन है, चारों तरफ, आगे पीछे दाएं बाएं ऊपर नीचे आड़ा टेढ़ा एड़ा पेड़ा सब तरफ, है ना। सिमिलरली मतलब ये सिर्फ इस मॉलिक्यूल के साथ नहीं हो रहा होगा, किसी और मॉलिक्यूल को कंसीडर करोगे उसके साथ भी हो रहा होगा। जैसे कि ये वाला मॉलिक्यूल, इसके साथ भी सेम चीज हो रही होगी। इसके आसपास के एक पूरे वॉल्यूम में, एक स्फीयर में जितने भी दूसरे मॉलिक्यूल्स हैं इसको अट्रैक्ट कर रहे होंगे और ये भी चारों तरफ फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा होगा। इन फोर्सेस की वजह से हर एक मॉलिक्यूल पे नेट फोर्स कितना होगा बेटा? नेट फोर्स कितना होगा? जीरो होगा, हाँ या ना?
Sir.
ओके, बट एक स्पेशल मॉलिक्यूल कंसीडर करते हैं, ये वाला जो सरफेस के एकदम बगल में है। दिख रहा है आप लोगों को ये वाला मॉलिक्यूल? इसके ऊपर भी सेम डिस्टेंस में जो मॉलिक्यूल्स होंगे फोर्स अप्लाई करेंगे, तो कौन से रीजन के मॉलिक्यूल्स फोर्स लगाएंगे? इस रीजन के, इस पूरे स्फेरिकल रीजन के मॉलिक्यूल्स, हाँ या ना?
Yes sir.
अब इसमें प्रॉब्लम क्या हो गई, नीचे तो मॉलिक्यूल है पर ऊपर कोई मॉलिक्यूल है ही नहीं, तो इस पे फोर्स कैसा लगेगा? सिर्फ ऐसा, हाँ या ना?
Yes sir.
मतलब कि नेट फोर्स किधर लगेगा? नीचे की तरफ इस मॉलिक्यूल पर, हाँ या ना?
Yes sir.
तो इसलिए लिक्विड का जो सरफेस है वो इस स्ट्रिंग की तरह हर जगह डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा होगा, हाँ या ना? हाँ या ना?
Yes sir.
और जिस तरीके से इस स्ट्रिंग में टेंशन आएगा ना, अगर इतने सारे मास लटका दूंगा हर जगह पे तो इस स्ट्रिंग में टेंशन आएगा कि नहीं आएगा? उसी तरीके से लिक्विड के सरफेस में भी एक टेंशन डेवलप होगा, Surface tension डेवलप होगा। समझ में आई बात? हाँ या ना?
Yes sir.
तो अब प्रॉब्लम ये हो गई कि फॉर एरिया को डिक्रीज करने चला गया वो, तो इसके पीछे पूरी कहानी सुनो, ये तो आधी कहानी, पूरी कहानी सुनो। जब ये मॉलिक्यूल ऐसे टहलते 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 सरफेस की तरफ जाएगा, जब सरफेस के पास भी पहुंचेगा तो नेट फोर्स डाउनवर्ड डायरेक्शन लग रहा होगा, नेट इंटरनल फोर्स, हाँ या ना?
Yes sir.
जब ये मॉलिक्यूल टहलते टहलते सरफेस के पास में पहुंच जाएगा तो net internal force downward direction लगेगा, और सरफेस के पास से सरफेस की तरफ जाएगा तो नेट फोर्स डाउनवर्ड लगेगा। इसलिए इसके ऊपर इंटरनल फोर्स कैसा वर्क करेगा? अगर ये नीचे से ऊपर जाता है तो इसके ऊपर work done by internal force हो जाएगा नेगेटिव, क्योंकि फोर्स नीचे डिस्प्लेसमेंट ऊपर, हाँ या ना?
Yes sir.
Which means कि delta U that is equal to negative of work done by internal force, that will be positive, हाँ या ना? हाँ या ना?
Sir.
तो पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज हो जाएगी, होगी क्या सच में या नहीं होगी? सच में पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज होगी कि नहीं होगी?
होगी सर।
सच में पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज होगी। तो अगर मॉलिक्यूल सरफेस के पास में जाएगा तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज होगी। इसलिए लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि जब एक मॉलिक्यूल सरफेस पे जाएगा तो सरफेस पे जो पहले से मॉलिक्यूल था उसको वापस आना पड़ेगा ना।
Yes sir.
But as another molecule moves away from surface, अगर एक मॉलिक्यूल सरफेस की तरफ जाएगा तो दूसरा मॉलिक्यूल सरफेस से दूर जाएगा, है ना। इसको गलत काट दिया, इसलिए हम बोलेंगे देयरफॉर डेल्टा यू जो है वो जीरो ही रहेगा, ठीक है। But if surface area increases, more molecules move towards the surface, which means delta U will be positive। और ये हमारे लिक्विड को पसंद नहीं है, इसलिए लिक्विड नहीं चाहता कि उसका सरफेस एरिया इंक्रीज हो, इसलिए वो सरफेस एरिया डिक्रीज करने की कोशिश करता रहता है हमेशा। समझ में आई बात? समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
और ये जो मैंने पिक्चर दिखाई थी ना, ये गलत है, ये एक्यूरेट नहीं है। क्यों एक्यूरेट नहीं है? क्योंकि ये यार वन डायमेंशनल स्ट्रिंग है ये, और यहाँ पूरा सरफेस है, टू डायमेंशनल सरफेस है। It's more like an elastic membrane और it's more like a trampoline. समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? ट्रैम्पोलिन पे खेले हो कि नहीं खेले हो कभी बचपन में, जीवन में?
Yes sir.
Trampoline में जिस तरीके से फोर्स लगता है ना चारों तरफ बाउंड्री पे, ट्रैम्पोलिन क्या करता है, हर तरफ बाउंड्री चाहता है ये छोटा हो जाए, है ना। सरफेस एरिया डिक्रीज करने के लिए अपनी पूरी की पूरी बाउंड्री पर, बाउंड्री के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में फोर्स लगाता है कि नहीं लगाता?
सर.
उसी तरीके से हर एक लिक्विड अपने सरफेस के बाउंड्री पर इनवर्ड फोर्स अप्लाई करता है। समझ में आई बात? उसको सरफेस एरिया को समेटने के लिए। समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
Clear है अब ये कॉन्सेप्ट? Surface tension क्या होता है, क्यों होता है, समझ में आ रहा है?
Yes sir.
Okay, तो इसको कॉपी भी कर लो एक बार।
आगे बढ़े, नेक्स्ट टॉपिक। कॉपी हो गया ना कि नहीं हुआ?
Yes sir.
Trampoline लिख लेना, इतना डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, और लड़की बनाने की तो बिल्कुल जरूरत नहीं है। आगे बढ़ रहा हूं। अब सरफेस टेंशन का फोर्स कैसे लगता है? तो सरफेस टेंशन का फोर्स बेटा आपका मैंने आपको अभी भी बताया, बाउंड्री पर लगता है, बाउंड्री के परपेंडिकुलर डायरेक्शन है, बाउंड्री को श्रिंक करने की कोशिश, बाउंड्री को अपने अंदर समेटने की कोशिश करता है, श्रिंक करने की कोशिश करता है। इसको समझने के लिए हमने यहाँ क्या लिया है, ये जो है ना, ये यू शेप का जो दिख रहा है आपको, ये एक वायर है, पतला वायर है, उसके ऊपर ही दूसरा पतला वायर रख दिया है, ठीक है बेटा। दोनों वायर, दोनों ये यू शेप का वायर के ऊपर एक और वायर हमने बहुत पतले पतले कांटेक्ट में रख दिया, ठीक है। इसके बाद क्या किया हमने, इस वायर को सोप सॉल्यूशन में डिप किया और बाहर निकाला, तो इसके ऊपर एक सोप फिल्म ऐसे जम गई। समझ में आया? समझ में आ रहा है कि नहीं?
Yes sir.
तो अरे यार, सोप फिल्म ऐसे जम गई तो क्या होगा, ये सोप फिल्म, वायर डॉटेड हो गया पता नहीं कैसे, ये जो वायर है पूरा, ये पूरा स्ट्रेट वायर है, ठीक है, इसको ये कोई डॉटेड नहीं है, ठीक है। तो क्या होगा, यहां पर इस वायर के ऊपर ये सरफेस, ये जो सोप बबल है, ये सोप फिल्म है, सोप बबल नहीं, क्या है ये, सोप फिल्म है, क्या है ये, सोप फिल्म। आपको यहां ड्राइंग करने की जरूरत नहीं, बस लिख लेना सोप फिल्म, कहानी खत्म। ये सोप फिल्म इस वायर पे इस तरीके से फोर्स अप्लाई करेगा। समझ में आई बात, हाँ या ना?
Yes sir.
ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसी वायर पे अप्लाई करेगा, ये सोप बबल यहां पर भी, सोप फिल्म यहां पर भी इस तरीके से वायर को अपनी तरफ खींचेगा, अपने अंदर की तरफ खींचेगा। हर जगह जो फोर्स होगा वो बाउंड्री के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होगा। समझ में आई बात? दिख कम रहा होगा बट समझ में आ रहा है ना?
Yes sir.
क्या है कि अगर ये वाली लेंथ L है तो सोप बबल जो है, सोप फिल्म जो है, इस वायर पे, इस वायर को मैं वापस यहां ड्रॉ कर रहा हूं, इस वायर पे इस तरीके से जो फोर्स लगा रहा है, ये फोर्स कितना होगा? ये जो नेट फोर्स आएगा F, this F will be equal to, this F will be equal to surface tension T into L। T को क्या बोलते हैं? Surface tension. जहां L क्या है? L is the length of wire नहीं, लेंथ ऑफ फिल्म बाउंड्री। पर यहां पर जैसा कि मैंने आपको बताया था, सोप फिल्म में तो कितने सरफेस होंगे? दो सरफेस होंगे ना, हाँ या ना?
Yes sir.
इसलिए फोर्स कितना हो जाएगा? 2 टाइम्स TL हो जाएगा। 2 क्यों है? As there are two surfaces. Otherwise कितना होता? T into L ही होता, पर क्योंकि यहाँ पे दो सरफेस है इसलिए कितना फोर्स लगाएगा? 2 टाइम्स TL। समझ में आई बात? Easy.
Yes sir.
Okay, our next topic is surface energy. ये कॉपी हो गया ना, इसमें कुछ खास तो नहीं है? नहीं है? ओके, देखो नेक्स्ट टॉपिक है सरफेस एनर्जी। फिर से हमने वही यू शेप का वायर लिया है, उसके ऊपर हमने एक दूसरा वायर रख दिया और बीच में हमने ये फिल्म अटैच कर दी। लेकिन इस बार मैंने क्या किया, मैंने इस वायर को ऐसे मूव किया इस डायरेक्शन में, राइट की तरफ कुछ मूव करके मैं इसको यहां से यहां ले गया। समझ में आई बात? हाँ या ना? ओरिजिनली वायर यहां पर था, मैं इसको x distance से इधर लेके चला गया। इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे यहां पर एक एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा which has to balance the force by this soap film। तो work done by external force कितना हो जाएगा, क्या ये 2TL into x होगा कि नहीं? या मैं इसको अगर डेल्टा x बोल दूं तो क्या 2TL into delta x होगा कि नहीं होगा, बताओ तो जरा। हाँ या ना? अरे force multiplied by displacement work होगा, which means that अब एक्सटर्नल वर्क जो है वो कितना होगा, वो बेसिकली वो पोटेंशियल एनर्जी को चेंज करेगा, उसी पोटेंशियल एनर्जी को हम लोग सरफेस एनर्जी कहते हैं। तो delta U is equal to T times 2L delta x, that is equal to T times, ध्यान दीजिएगा बेटा इसके अगला स्टेप, L delta x क्या है, ये लेंथ L और ये डेल्टा x, ये वाला एरिया हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
तो L delta x को क्या मैं डेल्टा A लिख सकता हूं, उसके आगे 2 लगा दूंगा, हाँ या ना?
Yes sir.
नहीं, ये गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि दो सरफेस हैं, डेल्टा चेंज इन एरिया कितना हो जाएगा, ऊपर वाला सरफेस में चेंज इन एरिया आया L delta x, इसके अपोजिट जो पीछे सरफेस है उसमें भी तो इतना ही चेंज आया ना L delta x, so 2L delta x is delta A, तो T delta A ये हो गया delta U, that is U final minus U initial is equal to T times area final minus area initial. ध्यान दीजिएगा, नोट करने लायक बात यहां पे क्या है, delta A is equal to 2 times L delta x। ये 2 क्यों आया, there are two surfaces, दो सरफेस हैं, इसलिए delta A 2L delta x होगा। और मेरे पास इक्वेशन बनी U final minus U initial equal to T into A final minus A initial. मैं बोल रहा हूं कि if A initial is equal to 0, U initial is equal to 0 होगा, ये मेरा कन्वेंशन है।
Therefore मुझे मिले, कन्वेंशन बोल लो या रेफरेंस फ्रेम बोल लो, रेफरेंस लेवल बोल लो, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी हमेशा रेफरेंस लेवल लिखना पड़ता है ना। तो मैंने बोला जब एरिया जीरो है उस वक्त सरफेस एनर्जी जीरो, ये मैं मानूंगा। तो मेरे पास हो जाएगा U is equal to tension into area. इससे इजी फॉर्मूले कहीं मिलेंगे आपको? फोर्स कितना है, टेंशन इंटू L, U कितना है, tension into area, energy tension into area. और क्या फॉर्मूले चाहिए? इससे इजी फॉर्मूले चाहिए क्या आपको अभी जीवन में? मिलेंगे कभी किसी और चैप्टर में? नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो ये आपके दो बेसिक टॉपिक्स कंप्लीट हो गए इस सरफेस टेंशन चैप्टर के भी। सरफेस टेंशन का फोर्स कितना होता है, सरफेस टेंशन क्या होता है, क्यों होता है, और सरफेस एनर्जी कितनी होती है, ठीक है। ये सबसे बेसिक चीज़ें खत्म हो गई है। इसके ऊपर ही बेस्ड बाकी का पूरा चैप्टर हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, ठीक है बेटा। अभी के लिए class over, tata bye bye. अच्छे से एंजॉय करो पूजा, हैप्पी पूजा। कल से छुट्टी है ना आपकी?
Yes sir.
Yes.
Okay बेटा, Okay बेटा, ऑल the best.
Yes sir.